बिना टमाटर और बिना आलू के आज हम बहुत ही टेस्टी रेसिपी बनाएंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। इसके लिए यहाँ मैंने लिया है 250 ग्राम अरबी, इसे kachhu भी कहा जाता है कई जगह पे। अरबी को हम एक चाकू से इस तरीके से हल्के हाथों से छील लेंगे। बारिश के सीजन में बहुत ही मार्केट में अच्छे और फ्रेश अरबी आते हैं, तो इस टाइम पे इसका सब्जी बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार बनता है। और ये देखिए, यहाँ मैंने अरबी को चाकू से इस तरीके से अच्छी तरह से छील लिया है। आप भी इसे बिना धोए छीलें, जिससे ये इजीली इसका कवर निकल जाता है। और ये देखिए, यहाँ मैंने इसे अच्छे से छील लिया है। और अब हम एक बर्तन में पानी लेंगे और इसमें छिले हुए अरबी को डालेंगे। अरबी को आप इस तरीके से पीलर से भी छील सकते हैं, ये इससे भी बहुत ही अच्छी तरीके से इजीली इसका स्किन या कवर निकल जाता है। आपको जो इजी लगे आप उस तरीके से अरबी को छील लें। और ये देखिए, यहाँ मैंने इसे पीलर से अच्छी तरीके से छील लिया, इसे भी हम पानी में डालेंगे। और सेम तरीके से यहाँ मैंने सारे अरबी को छील करके इसका ऊपर वाले कवर को निकाल लिया है। और अब हम इसे पानी में अच्छे से हाथों से रगड़ते हुए साफ कर लेंगे, जिससे इस पर लगा मिट्टी या बचे हुए छिलके भी अच्छे से रिमूव हो जाएंगे। और ये देखिए, यहाँ मैंने एक से दो बार इसे अच्छे से धोकर प्लेट में निकाल लिया है। और अब हम एक कटिंग बोर्ड लेंगे, नाइफ या चाकू से अरबी को कट कर लेंगे। और इस टाइम पे आप अपने हाथों का ध्यान रखें। अरबी को धोने के बाद अरबी चिपचिपा हो जाता है, तो ये स्लिप हो सकता है और आपके हाथ भी कट सकते हैं, इसलिए हल्के हाथों से अरबी को काट ले, जिससे अरबी स्लिप भी नहीं होंगे और ये इजीली कट जाएंगे। और यहाँ मैंने दो तरीके से अरबी को काटा है, आपको जैसा इजी लगे आप उस तरीके से अरबी को काट ले। और ये देखिए, यहाँ मैंने एक एक करके सारे अरबी को अच्छे तरीके से कट कर लिया है। और अब हम एक दूसरे प्लेट में अरबी को ट्रांसफ़र कर लेंगे या निकाल लेंगे। और अब हम एक मीडियम साइज का प्याज लेंगे और प्याज के इस तरीके से ऊपर वाले भाग को हम कट कर लेंगे। और अगर आप प्याज नहीं खाते हैं तो आप प्याज को भी स्किप कर सकते हैं। और आप देख सकते हैं, यहाँ मैंने प्याज को बहुत ही अच्छे से बारीक महीन काट लिया है। और अब हम एक कढ़ाई लेंगे, गैस ऑन करेंगे और हाई फ्लेम पे कढ़ाई को अच्छे से गर्म होने देंगे। कढ़ाई हमारा गर्म हो गया, हम इसमें दो चम्मच तेल डालेंगे। यहाँ मैंने सरसों के तेल का यूज़ किया है, आप कोई भी फ्लेवर का कुकिंग ऑयल यूज़ कर सकते हैं। गैस का फ्लेम हाई रखेंगे और हाई फ्लेम पे हम ऑयल को भी या तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे। तेल अच्छे से गर्म रहेगा तभी हमारे अरबी अच्छी तरीके से ऑयल में फ्राई होंगे और ये चिपकेंगे नहीं।
और ये देखिए ऑयल हमारा अच्छे से गर्म हो गया है। हम इसमें एक एक करके अरबी के पीस डालेंगे।
तेल में अरबी डाल करके हम इसे हाई फ्लेम पे ही चलाते हुए हम इसे गोल्डन कलर आने तक अच्छी तरीके से इस तरीके से चलाते हुए फ्राई कर लेंगे। और आप देख सकते हैं हमारा अरबी बहुत ही अच्छे से फ्राई हो रहा है। और अब हम इसके ऊपर थोड़े से मसाले डालेंगे। सबसे पहले हम इसमें एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, जिससे अरबी के ऊपर हल्दी पाउडर से बहुत ही बढ़िया कलर आएगा। और अब हम इसमें एक चौथाई चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। ये डालना ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद है तो आप इसे डालें, नहीं तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। और अब हम इसमें आधा चम्मच नमक डालेंगे। नमक डालने से अरबी हमारे जल्दी पकेंगे और इस पे बहुत ही अच्छा सुनहरा गोल्डन कलर आएगा। और अब हम हाई फ्लेम पे ही अरबी को इस तरीके से चलाते हुए भून लेंगे या फ्राई कर लेंगे, जिससे अरबी जलेंगे भी नहीं और इस पे बहुत ही अच्छा गोल्डन कलर भी आएगा और ये क्रिस्पी बनेंगे। और जब तक अरबी हमारा फ्राई हो रहा है तब तक हम मसाला बना लेते हैं। इसके लिए यहाँ मैंने लिया है एक कटोरी और अब हम इस कटोरी में दो चम्मच घर का बना फ्रेश दही डालेंगे। ये दही बहुत ही हल्का खट्टा है, आप चाहे तो इसके लिए खट्टी वाली दही का भी यूज़ कर सकते हैं। और दही को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब हम इसमें एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, क्योंकि हमने अरबी में भी हल्दी पाउडर का यूज़ किया है, तो हम इसमें आधा ही हल्दी डालेंगे और एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे। और अब हम इसमें तीखे के लिए एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और चुटकी भर नमक डालेंगे, क्योंकि हमने ऑलरेडी अरबी में नमक डाल रखा है। और अब हम इन सभी मसालों को अच्छे से चम्मच से मिक्स कर लेंगे दही में। और अब हम अरबी को चेक कर लेंगे और ये देखिए अरबी हमारा बहुत अच्छी तरीके से फ्राई हो गया। हम इसे एक बार फिर से चलाते हुए मिक्स कर लेंगे और इस तरीके से चेक कर लेंगे। और अरबी हमारे 50% कुक हो गए हैं। हमें इसे इतना ही कुक करना है। और चलिए अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे या ट्रांसफ़र कर लेंगे और गैस का फ्लेम मीडियम कर लेंगे, जिससे तेल हमारा जले ना। आप देख सकते हैं एक एक करके यहाँ मैंने प्लेट में सारे अरबी को अच्छे से गोल्डन फ्राई होने करके निकाल लिया है। और आप देख सकते हैं अरबी पे बहुत ही अच्छा कलर आ गया है। और बचे हुए तेल में हम एक चौथाई चम्मच जीरा डालेंगे और इसे ऑयल में अच्छे से क्रैक होने देंगे। एक चुटकी हींग डालेंगे, हींग से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। और एक तेज पत्ता तोड़ के डालेंगे और बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे और प्याज डालकर गैस का फ्लेम हाई कर लेंगे और हाई फ्लेम पे हम प्याज को अच्छे से चलाते हुए भून लेंगे, जिससे प्याज का कच्चापन भी ख़त्म हो जाएगा और प्याज हमारे बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगे। और अब हम इसमें एक चम्मच दरदरा कुटा हुआ लहसुन डालेंगे। आप चाहे तो इस टाइम पे अदरक लहसुन का पेस्ट का भी यूज़ कर सकते हैं, या अगर आप लहसुन और प्याज नहीं खा सकते हैं तो अदरक और हरी मिर्च का भी पेस्ट यूज़ कर सकते हैं।
प्याज हमारे अच्छे से भुन गए हैं और अब हम इसमें दही में मिक्स किया हुआ मसाला डालेंगे और गैस का फ्लेम हाई कर लेंगे और हाई फ्लेम पे हम इन सभी इंग्रेडिएंट को अच्छे से चलाते हुए भून लेंगे, जिससे दही हमारा फटेगा नहीं और मसाले भी हमारे अच्छे से भुन जाएँगे। और आप देख सकते हैं मसाले हमारे बहुत ही जल्दी भुन के तैयार हो गए और मसालों से तेल भी छोड़ रहा है। इस टाइम पे हम इसमें आधा चम्मच
काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, जिससे इसमें बहुत ही अच्छा कलर आएगा। और अब हम इसे फिर से एक बार चलाते हुए अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे भून लेंगे। और आप देख सकते हैं काश्मीरी लाल मिर्च से बहुत ही अच्छा कलर आ गया और मसाले भी हमारे बहुत जल्दी भुन गए हैं। और अब हम फ्राई किए हुए सारे अरबी डालेंगे और मसालों के साथ इसे भी अच्छे से मीडियम फ्लेम पे चलाते हुए मिक्स कर लेंगे, जिससे मसालों का फ्लेवर अरबी में आ जाएगा। और अब हम इसे ढक कर मीडियम फ्लेम पे दो मिनट के लिए पकने देंगे। दो मिनट हो गया है, हम इसे चेक कर लेंगे और आप देख सकते हैं मसाले तेल छोड़ रहे हैं। इस टाइम पे हम इसे फिर से एक बार अच्छे से चलाते हुए मिक्स कर लेंगे और अरबी हमारे बहुत अच्छे से पक गए हैं। इस टाइम पे हम इसमें एक कप पानी डालेंगे। यहाँ मैंने जिस कटोरी में मसाले मिक्स किया था सेम कटोरी में ही यहाँ मैंने एक कप पानी डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। और अब हम इसे सब्जी में डालेंगे और सब्जी को हाई फ्लेम पे एक बार फिर से अच्छे से चलाते हुए मिक्स कर लेंगे। यहाँ मैंने ग्रेवी वाले सब्जी बनाने के लिए इसे पानी डाला है। आप चाहे तो इसे सूखा ही बना करके खा सकते हैं और पानी में भी बहुत अच्छा उबाल आ गया है। और अब हम इसे ढक करके दो मिनट के लिए और पकने देंगे और आप देख सकते हैं दो मिनट हो गया है और पानी भी हमारा अच्छी तरीके से सूख गया है और अरबी भी बहुत अच्छे तरीके से पक गए हैं। और इस टाइम पे गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और अगर आपके पास हरा धनिया है तो आप इसे हरा धनिया के साथ सर्व करें। और चलिए अब हम इसे गर्मा गर्म प्लेट में सर्व कर लेते हैं। और इस तरीके से अगर आप अरबी बनाएँगे तो बच्चे आलू की जगह इसी की सब्जी डेली बनवाए के खाएँगे। और अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी और हेल्पफुल लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अधिक से अधिक शेयर करें। और इस रेसिपी को आप इस तरीके से बनाकर इसे रोटी, राइस, चपाती किसी के भी साथ खाइए, खाने में बहुत ही टेस्टी और लाजवाब होता है। और चलिए अब मैं मिलती हूँ आप सभी के साथ एक और नए रेसिपी में। अपना फीडबैक और एक्सपीरियंस मेरे साथ ज़रूर शेयर करें।